Hello students, कैसे हो आप सब लोग मेरा नाम कामाक्षी गुडवंता और आप देख रहे हैं कामाक्षी गुडवंता क्लासिस मैं आपको पढ़ा रहे हूं क्लास 10 की मैथमेटिक्स आज एक्सरसाइज है 8.3 एक्सरसाइज 8.3 स्टार्ट करने से पहले इसमें कुछ आइडेंटिटीज हैं वो मैं आपको एक्स्प्लेन कर देती हूं जो इस एक्सरसाइज में बहुत हेलपफुल रहेंगी पहला है साइन 90 माइनस सीटा यहाँ पे थीटा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है तो मैंने यहाँ पे इसे थीटा ले लिया है तो साइन 90 माइनस सीटा इस इक्वल टू होता है कॉस थीटा और ऐसी इसका रैसिफोकल हो जाएगा कॉस 90 माइनस सीटा इस इक्वल टू साइन थीटा हो जाएगा ऐसी 10 में होगा 10 90 minus theta is equal to cot theta और 4th हो गया cot 90 minus theta is equal to 10 theta ऐसी sec और cosec दोनों में हो जाएगा ये दोनों भी एक दूसरे के reciprocal है sec 90 minus theta is equal to cosec theta और cosec 90 minus theta is equal to sec theta अब ये 6 identities हैं जो exercise 8.3 में बहुत helpful रहेंगी अब जैसे मैं exercise का first question करती हूँ sin 18 upon cos 72 लिखा है देखो इसको मैं इस identity से कैसे solve करती हूँ ध्यान से देखिएगा ये है sin 18 है 18 को अगर मैं 90 minus 72 लिख देती हूँ और cos को मैं वैसी रहने देती हूँ cos 72 लिख देती अभी यहाँ पर देखेंगे अभी हमने देखा था कि sin 90 minus theta यहाँ पर theta की value है 72 degree तो sin 90 minus theta is equal to होता है cos theta cos theta का मतलब यहाँ पर आजाएगा हमारा cos 72 क्योंकि हमारा theta यहाँ पर 72 है और denominator में cos 72 है तो यह दोनों cancel हो जाएंगे answer हो जाएगा हमारा 1 या अगर हम sin को हम ऐसी रहने दे यहाँ पर cos को change कर देता है तो sin 18 upon cos 72 है यहाँ पर मैंने 18 को change करके लिखाता है 90 minus 72 यहाँ पर मैं 72 को लिख दूँगी 90 minus 18 लिख दूँगी तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि cos 90 minus theta cos 90 minus theta is equal to होता है sin theta बस यह solve हो जाएगा तो यह आजाएगा sin 18 upon cos 90 minus theta sin theta sin 18 हो गया यह cancel हो गया यह answer आगया 1 अमूमन इन questions में जो होता है answer 1 ही आता है या 1 आता है या जो minus वाले होते हैं उनमें 0 आता है या तो इसमें numerator को denominator की तरह बनाए